हदें शहर से निकली तो गांव-गांव चली, हदें शहर से निकली तो गांव-गांव चली, कुछ यादें मेरे संग पांव पांव चली, कुछ यादें मेरे संग पांव पांव चली। सफर जो धूप का हुआ तो तजुर्बा हुआ, सफर जो धूप का हुआ तो तजुर्बा हुआ, वो जिंदगी ही क्या जो छांव छांव चली। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का आपके अपने परिवार PVR Study में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया मस्त चल रही है। इन्हीं उम्मीदों के साथ आगे बढ़ते हैं आज की आपकी क्लास नंबर ट्वेंटी में। Super TET, C TET, TET, REET, Bihar TET, Jharkhand TET, UP TET सभी टीचर एग्जाम भर्ती परीक्षाओं के लिए स्पेशली ये क्लास बहुत ही हेल्पफुल होगी। और जो कंपटीशन का कोई भी अदर एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए तो बहुत बेहतरीन है ये, क्योंकि इसमें जो पढ़ रहे हैं ना, नंबर सिस्टम का ये जो टॉपिक चल रहा है ये सभी कंपटीशन परीक्षा में आता है। तो ये मत सोचना स्पेशली आप ही के लिए है। हाँ, दवा में देखे होगे ना, एक ही बीमारी की कई दवाएं आती हैं ना, वैसे ये भी कई बीमारियों की एक दवा है। शून्यों की संख्या निकालना, नंबर सिस्टम आपका टॉपिक चल रहा था। नंबर सिस्टम में आ, कल आपने जो पढ़ा था पिछली क्लास में, वो पढ़ा था हस्त मिलाप और गिफ्ट से संबंधित प्रश्न, ऐसे कुछ पढ़ा था ना। जैसे क्वेश्चन मैंने करवाया था कि एक क्रिकेट प्रतियोगिता में मान लीजिए अट्ठाईस टीमों ने भाग लिया और सभी टीम एक दूसरे से क्रिकेट खेलती हैं, एक एक क्रिकेट एक एक मैच, तो कुल कितने मैच खेले जाएंगे। कुछ ऐसे क्वेश्चन थे, उन्हें आपने कर लिया, समझ में आ गया, मजा आ गया ना। चलिए इसमें भी मजा आने वाला है। देखो मेरे भाई, शून्यों की संख्या निकालना, यानी इसका अगर हम गुणा करें तो लास्ट में कितने शून्य आएंगे, यह आपको बिना सवाल हल करे बताना है, क्योंकि परीक्षा में मेरे यार टाइम बहुत कम होता है, वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त हुजूर को भी फकीर बना देता है। वक्त की कदर करना सीख ले ऐ बंदे, क्योंकि वक्त ही है जो कोयले को भी कोहिनूर बना देता है। तो वक्त की कदर एग्जाम में होती, क्योंकि एग्जाम में पांच से दस सेकंड मिलता है, मुश्किल से पांच सेकंड एक क्वेश्चन के लिए, और तुम पंद्रह मिनट अगर जोड़ घटाओगे तो टाइम बीत जाएगा। इनको गुणा करिए, पांच अठे चालीस दूना अस्सी, अरे ऐसे भी गुणा कर लो, पांच दूना दस अठे अस्सी, अस्सी का इसमें गुणा करोगे तो आठ सौ आएगा। यानी इसका जो गुणनफल आया आठ सौ, इसके जो गुणनफल में जीरो की संख्या कितना है, दो है। यानी अगर क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए कि eight into five into two into ten के गुणनफल के अंत में कुल कितना शून्य है, तो दो। इनको बिना गुणा करे बताना था, क्योंकि ये तो छोटा था, आप कर लिए। अभी अगर बड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे तो मल्टीपल करने में टाइम लगेगा ना। एक और एग्जांपल देखिए, जैसे मैंने लिखा दस गुणा बीस गुणा चार गुणा यहाँ पर पांच, समझना इनके गुणनफल के अंत में कुल कितने शून्य आएंगे? बिना मल्टीपल करे बता सकते हो? आज जो मैं ये क्लास में पढ़ाऊंगा वही चीज पढ़ाऊंगा आपको, बिना हल किए आंसर दे देना है। चलो बताओ, ऑप्शन देता हूं, बोलो फट से कमेंट करके बताओ, मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, घबराना नहीं चाचा लोग। आ, इसका ऑप्शन है तीन शून्य होंगे, चार होंगे, पांच होंगे और नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। चलो कमेंट के चक्कर में ना पड़ो, कमेंट में सबका देख रहा हूं, बोलूंगा नहीं क्योंकि मुझे पढ़ाना है। चलो फटाफट, हाँ बिल्कुल बहुत अच्छे, पूनम सिंह वेरी गुड, राहुल शुक्ला बहुत अच्छे, ठीक है, प्रीतम वेरी गुड। देखो मेरे भाई अच्छा है, मुझे भी लग रहा है वही तीन आएगा, लेकिन देखो कितना आता है। देखो ये तो जीरो जीरो है, तुम्हें दिख ही रहा है, गुणा करोगे दो सौ आएगा, इनका गुणा करोगे बीस आएगा, तो मेरे भाई ये बीस हो गया ना, चार पंचे बीस। अब क्या करना है, इनका गुणा करोगे तो चार सौ हो जाएगा ना, बीस का बीस में गुणा करोगे चार सौ हो जाएगा, चार सौ का दस में करोगे तो चार हजार हो जाएगा, तो फाइनल में कितना आएगा, चार हजार आएगा, यानी तीन जीरो आएगा। लेकिन ये सब तो छोटा छोटा है, तुम कर ले रहे हो ना यार, अभी जब लंबा चौड़ा मिलेगा तब क्या करोगे। जैसे मान लीजिए मैंने क्वेश्चन दिया, आ, एक मिनट आप लिखो, पहले क्वेश्चन लिखो, जब तक जरूरत नहीं समझ में आएगी तब तक तुम ट्रिक सीखोगे नहीं मेरे भाई। देखो यहाँ पे समझो, जैसे क्वेश्चन है twenty five, sixty four, sixty and six two five के गुणनफल के अंत में कुल कितना शून्य आएगा बताओ। इसमें नानी मामी मौसी चाची याद आ जाएंगी, नहीं आएगा ये। क्यों? क्योंकि ये इसके जितना इसके जितना आसान नहीं इसका मल्टीपल करना। अब बताओ, कोशिश करो एक बार, देखते हैं कि आप कितना बेहतरीन कोशिश कर रहे हो। चलो देखो मेरे भैया, यहां पर ना थोड़ा सा बात अलग है। ऑप्शन मैं आपको दे दूं तो लिख लो, ऑप्शन बताओ, सात शून्य आएंगे, नौ आएंगे, आठ आएंगे या चार शून्य आएंगे, कितने आएंगे बोलो। देखिए इसका आंसर आएगा कितना पता है, सात शून्य आएंगे। कैसे आएंगे वो मैं सब में बता रहा हूं। इनका गुणा करोगे तो तीन करोड़ आएगा, मल्टीपल करोगे तीन करोड़ आएगा, तीन के बाद में सात शून्य रहेगा, तीन के बाद में अगर पांच शून्य लगाओगे तो तीन लाख हो जाएगा, दो शून्य और आ जाएगा तो तीन करोड़ हो जाएगा। ठीक है, कैसे होगा इसका पूरा रूल मैं स्क्रीन पर लिखवा रहा हूं, लिखो चार पांच लाइन में, फिर आपको विस्तार से ट्रिक समझ में आ जाएगी। लिखिए, जितनी दफा देखूं तुझे, हाँ तो इसको लिखिए फटाफट।
जब भी दो गुणे पांच का संयोग बनेगा तभी लास्ट में शून्य का निर्माण होगा। और ये आप सबको पता है कि भैया शून्य का निर्माण तभी होता है जब हम दो गुणे पांच कहीं करते हैं तब, इसके अलावा कभी भी जीरो नहीं बनता है। बोलो कहीं बनता है क्या? दो गुणे तीन करोगे, चार गुणे नौ करोगे, पांच गुणे सात, कुछ भी करोगे कहीं जीरो नहीं आएगा। तो इसको फट से तीनों लाइन लिखिए, अभी समझाता हूं। जब भी दो गुणे पांच आएगा तो शून्य का निर्माण होगा। संख्याओं का गुणनफल करते समय दो गुणे पांच जितनी बार आएगा दाहिनी ओर उतने ही शून्य बढ़ेंगे। तीसरा नंबर, संख्याओं के गुणनफल में हम दो और पांच की घातें देखते हैं, जिसकी घात कम होगी दो गुणे पांच के उतने ही जोड़े बनेंगे, अर्थात दाहिनी ओर उतने ही शून्य होंगे। इनको लिख लीजिए, अभी मैं जब क्वेश्चन करवाऊंगा तो बोलूंगा कि नियम नंबर सी देखो, बी देखो, इनको देखना पड़ेगा। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं। अगर आप इसे एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो आप इसका वीडियो रोक करके लिखिए, स्क्रीनशॉट मत लीजिए। क्यों? क्योंकि आपसे हम ज्यादा मेहनत करवाएंगे जो कोर्स ज्वाइन किए हैं, उन्हें सिखाना हमारा परम कर्तव्य है। और आप लोग तो स्क्रीनशॉट लेके रख भी सकते हो। चलो एप्लीकेशन वाले नहीं ले पाएंगे स्क्रीनशॉट, बिल्कुल नहीं, वो लिखें, तुरंत लिखें, जल्दी करो, आगे बढ़ें। अगला पॉइंट लिखिए जल्दी से फट से। नेक्स्ट डी नंबर, क्रमागत संख्या के गुणनफल में दो से कम पांच की संख्या होती है। अगर कहीं भी क्रमागत संख्या का गुणनफल दिया होगा तो उसमें दो की संख्या ज्यादा होगी, पांच की कम होगी। अभी आगे क्वेश्चन करेंगे तो सब क्लियर हो जाएगा। जितने पांच होंगे दो गुणे पांच के उतने ही जोड़े बनेंगे और दाहिनी ओर कुल गुणनफल में उतना ही शून्य होगा। ये बात ध्यान रखना है। यानी दो गुणे पांच में से, सॉरी दो और पांच में से जिसके मतलब जोड़ों की संख्या कम होगी लास्ट में उतना ही शून्य होता है। अभी क्वेश्चन करेंगे सब क्लियर हो जाएगा। अगला, क्रमागत विषम संख्या के गुणनफल में पांच तो आता है किंतु दो नहीं आता है। आप देखो कोई भी अगर विषम संख्या है, जैसे मान लो आप पैंतालीस ले लो या पैंतीस ले लो या उनचास ले लो, तो ये सभी विषम संख्याएं हैं। इसमें पांच तो आप ले आओगे, जैसे पांच गुणे नौ, पांच नौ पैंतालीस, या पांच गुणे तीन गुणे तीन, पांच तिया पंद्रह तिया पैंतालीस, तो इसमें पांच तो आ रहा है लेकिन इसमें दो नहीं आएगा। जो विषम संख्या है उसके गुणनफल में कभी दो नहीं आएगा, और जब दो नहीं आएगा तो दो गुणा पांच का कोई जोड़ा ही नहीं बनेगा, और फिर विषम संख्याओं का गुणा करने पर कभी भी लास्ट में शून्य नहीं आता है। ठीक है, कोई भी विषम संख्या आपस में गुणा करो लास्ट में कभी शून्य नहीं आएगा। इसको लिखिए, क्वेश्चन पे चलते हैं फिर और अच्छे से क्लियर होगा। जल्दी करें, कमेंट के चक्कर में ना पड़े। रिंकी कुमारी, हाँ कमेंट आपका आ रहा है, दीपिका, मनोज साहू, सबका कमेंट आ रहा है, परेशान ना रहें, सबका नाम नहीं बोला जा सकता। आगे क्लास देखें, कोई डाउट होगा तो कमेंट करें।
चलिए फटाफट क्वेश्चन करिए। कह रहा twenty five into sixty four into six zero into six two five के गुणनफल के दाहिनी ओर कितने शून्य होंगे? कंप्लीटली इनका मल्टीपल करोगे तो लास्ट में कितने जीरो आएंगे ये आपको बताना है। बहुत सिंपल है, आइए मैं बताता हूँ। देखो मेरे भाई, सबसे पहले इनके फैक्टर कर लीजिए आप। देखिए इसको पाँच गुणे पाँच करेंगे ना तो आपको पता है इसको जब पाँच गुणे पाँच करोगे बेसिक इतना आपको आता है तो पाँच का घात दो आएगा, सही बात है ना। इसको दो गुणे दो करोगे अगर चौसठ को मेरे भाई तो सिक्सटी फोर को हम दो का घात छह लिख सकते हैं। इतना बेसिक गणित आपको आती है कि चौसठ को हम दो का घात छह लिख सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। इसको हम क्या लिख सकते हैं, साठ को, साठ को देखो दो गुणा दो यानी एक बार दो से भाग करेंगे तीस आएगा। आ, इसे मुझे लग रहा है कि दो का घात दो लिख सकते हैं, दो दूना चार तीन बारह पंचे साठ ना, हम्म ये हो सकता है। आ, देखो कुल मिलाकर के मोटा मोटा अगर हम हिसाब करें, एक बार थोड़ा विस्तार से कर ही देते हैं। देख लो इसको तो मैंने सीधा सीधा लिख दिया, इसको भी लिख दिया, इसको मैं लिख ले रहा हूं दो दूना चार तीन बारह पंचे साठ, ठीक है। और 625 को हम पांच की घात के रूप में लिख सकते हैं, कितनी बार, पांच बार होगा क्या? देखो पांच पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छह सौ पच्चीस, चार बार होगा ना यार, करके देखो। अरे पच्चीस पच्चीस हम पे छह सौ पच्चीस होता है ना, तो पांच का घात चार होगा, यानी हम इसे फाइव का पावर फोर लिख सकते हैं। अब समझना, ये चार घात, ये एक घात, ये दो घात, और यहां पे देखना इनको सबको वही तो हिसाब करना है ना हमें, पांच और दो की घातें निकालनी है फाइनल में। तो पांच का घात देखो दो एक तीन और चार सात, यानी पांच का घात सात, दो का घात कितना आ जाएगा छह दो आठ, और ये तीन अकेले है, लेकिन हमें इस तीन से कोई मतलब नहीं है, इसको हम लिखें या ना लिखें। जैसे मैं ऑलरेडी आपको पहले बता चुका हूं कि इसमें सिर्फ और सिर्फ दो और पांच से मतलब है, उनकी घातों से मतलब है, बाकी किसी से कोई मतलब नहीं होता है, कोई रहे या जाए। जैसे शादी में आपने देखा है बारात जाती है ना, तो केवल दुल्हा और दुल्हन से मेन मतलब रहता है, हाँ उसके माता पिता से भी रहता है, लेकिन उतना ज्यादा नहीं, बाकी बाराती रहे या रात में भाग जाए कोई मतलब नहीं, समझ रहे हो ना, मुख्य वही होते हैं। तो वैसे क्या है, ये दोनों दुल्हा दुल्हन मान लो इनको बस। इसमें अभी रूल में क्या लिखा, पीछे पलटो, लिखा था कि आ, इनके संग, जो संख्याओं के गुणनफल में हमेशा दो की जो संख्या है वो ज्यादा होगी, पांच की कम होगी, और पांच की घात जितनी होगी उतने ही शून्य होंगे लास्ट में ना। तो इसमें देखो इसकी घात ज्यादा है ना, इसकी कम है, तो जितना इसकी घात है वही आंसर है। आप लिखेंगे गुणनफल के अंत में सात शून्य होंगे। कितने? सात शून्य होंगे। देखिए इनका मल्टीपल नहीं करना पड़ा, कितना आसानी से आ गया ना। तो परीक्षा में कैलकुलेशन तेज होने के लिए आपका बेसिक बहुत बेहतरीन होना चाहिए। जैसे मैंने चौसठ को दो का घात छः लिख दिया तो तुम्हें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। 625 को पाँच का घात चार लिख दिया, ये तुम्हें इतना आना चाहिए मेरे भाई, ठीक है, आना चाहिए आपको, ठीक है, बात पक्की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, जल्दी करें इसको मिटाएं। अगला क्वेश्चन, अब मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग कर लेंगे अगला, और जल्दी से जल्दी कर लेंगे। चलो भाई अगला दो, अगला अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने जस्ट तुरंत। इससे थोड़ा सा अलग होगा वो, इसका जवाब फटाक दे दीजिए। चलिए बहुत जल्दी करिए, मैं देखता हूं कितना आएगा। 45 forty five into seventy two into one twenty five के गुणनफल के दाहिनी ओर कितना शून्य आएगा? बहुत आसान है चाचा लोग, अगर कोशिश करोगे तो बहुत मजेदार है, ये वेरी सिंपल है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। सबसे पहले गोल्डी कुमारी, बहुत अच्छे, ठीक है। रोहित सिंह, सतीश यादव, हरिकेश मिश्रा, बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए सबके कमेंट नहीं पढ़े जा सकते, जो पहले जवाब देंगे उनके कमेंट हम जरूर पढ़ेंगे। हो सकता है कि आपका इसमें नंबर नहीं आया, आप आगे कमेंट करते रहिए, हम जरूर बोलेंगे। आगे बढ़े नेक्स्ट, चलो वेरी गुड। आइए इसका करेक्ट आंसर है तीन। देखो मेरे भाई, इनको हम फैक्टर करेंगे। आपको पता है कि इसको हम क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे पाँच, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन पैंतालीस ना। इसको मैं लिख सकता हूँ फोर्टी फाइव को तीन गुणा पाँच गुणा तीन, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन पैंतालीस। इसको मैं लिख सकता हूँ दो गुणा दो गुणा दो, यानी दो दूना चार दूना आठ, और आठ नवा बहत्तर होता है ना, गुणा तीन गुणा तीन। एक सौ पच्चीस को आप बिना कुछ करे ऐसे लिख सकते हो सिंपल में पांच का घात तीन। क्यों? क्योंकि सीधा सीधा है, पांच का घात तीन एक सौ पच्चीस होता है। आइए सभी घातों का हिसाब करते हैं। हमें सिर्फ दो और पांच से मतलब है, बाकी जाए भड़ में कोई मतलब नहीं है। तो दो और पांच वाला ले लो, पांच की घात एक, यहां पर देखो एक घात एक घात एक घात, यहाँ पे तीन घात, देखो ये तीन घात ये एक घात, चार घात, पांच का घात चार और दो का घात तीन। तो मेरे भाई मैंने कहा था आपको कि दो और पांच में जिसकी घात कम आएगी उस दी गई पूरी संख्या के गुणनफल के अंत में उतना ही शून्य होगा। तो इसका आंसर होगा कि तीन शून्य होगा। कितना शून्य आएंगे? तीन शून्य आएंगे, क्योंकि घात इसकी कम है तीन। हो गया आंसर, कितना आसान है ना, वेरी सिंपल है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए सभी समझ में पा रहे हैं ना, मतलब समझ में आ रहा है ना सबको? एक बार हाँ बोलते रहो जल्दी से फटाफट, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना यार, मैथ बहुत आसान है और ये पूरी गारंटी हम देते हैं कि आपको मैथ सिखाएंगे, भरपूर सिखाएंगे। मैथ की वजह से आपकी कोई तकलीफ नहीं होगी, शादी भी आपकी हो जाएगी आसानी से, आप एग्जाम पास हो जाओगे, टेंशन मत लो यार। काफी कमेंट आते हैं, दुख होता है देख के।
चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। ऑप्शन जो दिए गए हैं इसी में से कोई एक ऑप्शन सही है। चलो फटाफट बताओ, ये आपके लिए है, इसको मैं नहीं कराऊंगा, ये होमवर्क है मान लो, चाहे अभी कर लो चाहे होमवर्क करना, जल्दी करें। एक बात याद दिला दें, आप PVR study एप्लीकेशन के अंदर इस बैच को पूरा अच्छे से ईमानदारी से ढंग से पढ़ सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब पर क्लासेस सप्ताह में दो या तीन दिन आती हैं, क्योंकि टाइम नहीं मिल पाता। अगर आप PVR study ऐप में ज्वाइन करेंगे तो आप सातों दिन देख सकते हैं और कम समय में पूरा कोर्स बेहतरीन तरीके से पढ़ पाएंगे। तो गूगल प्ले स्टोर से PVR study ऐप एक बार जरूर डाउनलोड करें। कोई हेल्प चाहिए नीचे नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, उस पर संपर्क करें। इसका आंसर कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे, इस तरह के क्वेश्चन अब यहाँ पर एंड होते हैं। अब हम टाइप नंबर बी में चलेंगे, ठीक है। जब लगातार संख्याओं का गुणनफल दिया हो और उनके अंत में शून्य पूछा जाए तब कैसे करेंगे। लगातार संख्याएं मतलब जो क्रमागत दी गई हो, जैसे एक गुणे दो गुणे तीन गुणे चार गुणे पांच ऐसे दिया गया हो, इनका एक अलग सिस्टम होता है। लिखिए B number, pattern number B, वो पैटर्न ए था, ठीक है, ये पैटर्न बी है। अब तक जो हुआ वो पैटर्न ए था, चाहे तो लिख लेना, नहीं लिखा तो। प्रोडक्ट ऑफ कंसल्टिव नंबर, ऐसे अजीब टाइप की इंग्लिश है यार इसकी तो भाई, लिखो हिंदी में। देखिए ये ऐसे प्रश्न हैं जो संख्याओं का लगातार गुणनफल दिया होता है। प्रोडक्ट ऑफ कॉन्सिक्यूटिव नंबर्स, लगातार संख्या के गुणनफल पर आधारित प्रश्न। जैसे क्वेश्चन अगर मैं आपको दे दूं, लिखो, जैसे अगर मैं बोलूं कि one into two into three into four into five ऐसे डॉट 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 गुणे इलेवन गुणे ट्वेल्व, बारह तक लगातार संख्याओं का गुणनफल है और इनके अंत में कुल कितने शून्य आएंगे। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है मेरे भाई, पहले छोटे छोटे क्वेश्चन में छोटा सा बात समझ लीजिए, फिर ट्रिक आगे बता दूंगा। हमें सिर्फ और सिर्फ दो और पा, पांच से मतलब है, जिसमें या तो दो आएगा या पांच आएगा, सिर्फ उसी से मतलब है, बाकी और किसी से भी हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आइए, हमें मतलब इनसे कोई नहीं है, इनसे कोई मतलब नहीं है, आ, इनसे कोई मतलब नहीं है। और हाँ, इसमें हमें पूरा लिखना पड़ेगा विस्तार से, चूंकि मैंने थोड़ा शार्ट किया था, लेकिन शार्ट करने से यहाँ काम नहीं चलेगा क्योंकि मुझे समझाना है। तो छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, है ना, समझना। आ, इसमें हमें आ, हाँ, इनसे मतलब है, इनसे कोई मतलब नहीं है, इनसे कोई मतलब नहीं है, इनसे कोई मतलब नहीं है, आप समझना। हमें यहाँ पर दो और पाँच की जो घातें निकालनी है बस, और कुछ नहीं। तो यहाँ पे देखो दो का घात एक क्लियर है, यहाँ पर देखो दो का घात दो होगा, एकदम क्लियर है, पांच का घात एक होगा। यहाँ पर एक चीज है दो गुणा तीन दोनों आ रहा है, ध्यान देना। यहाँ पर दो का घात चार होगा, ये भी क्लियर है, चाहे तो इसे लिख लो, दो का घात चार, यहाँ पर दो का घात दो, यहाँ पर दो का घात एक, तीन का घात एक। हमें तीन के घात से कोई मतलब नहीं है इनसे, सिर्फ हमें दो से मतलब है। हाँ समझना, यहाँ पर दो गुणा पाँच होगा मेरे भाई, पाँच का घात एक, दो का घात भी एक है। यहाँ पर दो गुणा छः लिख सकते हो, दो दूना चार, तीन बारह, ये सही है। ठीक है, बात पक्की। दो की घात इकट्ठा करो, एक, दो का घात एक, दो ये कितना हो गया तीन, एक चार और चार ये आठ, एक नौ, एक दस, एक ग्यारह। दो का घात तो यहाँ पर कितना आ रहा है, ग्यारह आ रहा है। एक बार देखो क्या इसमें कुछ मिसमैच हो रहा है क्या, फिर से गिनो, कुछ मिसमैच नहीं हो रहा है, सब सही है, ठीक है। फिर से एक बार चाहे गिन लो, एक घात, दो एक तीन घात, एक चार घात, चार ये आठ, एक नौ और दो ग्यारह, यानी हमें दो का घात ग्यारह घात मिल रही है, सॉरी दो का घात इलेवन, ठीक है। फाइव का कितना मिल रहा है, देखो एक घात ये और फाइव वाला एक यहाँ पर है, बस पाँच का घात दो। आंसर वही होता है जिसकी घात कम होती है ना, अतः इनके गुणनफल के अंत में दो शून्य होंगे। ये तो मैं तुम्हें पहले ही लिखवा चुका हूं ना कि जिसकी घात कम होगी वही आंसर होगा, इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना था। लेकिन मेरे भाई ये तो केवल बारह तक था, अगर ये मान लो एक हजार अस्सी तक दे दिया तो क्या करोगे, तो क्या सबका थोड़े निकाल पाओगे बीच बीच से, नहीं ना, उसमें कुछ जुगाड़ लगाना होगा। वो जुगाड़ क्या है, चलो लिखवाते हैं, इसको जल्दी लिखिए, वीडियो को रोक करके एप्लीकेशन वाले बच्चे फटाफट लिखें, और अगर आप इसे यूट्यूब या फेसबुक पे देख पा रहे हैं तो आप भी स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, ठीक है। देखो अब जुगाड़ और ट्रिक समझ लो कि कैसे निकालते हैं total number of two and number of five. और जैसे मान लीजिए ये लगातार संख्याओं का गुणनफल दिया है, अगर वो संख्या एक हज़ार या एक हज़ार से अधिक है या कोई भी बड़ी संख्या है, जैसे मान लो यहाँ तक तो दस ही तक लिखा है, अगर ये चार हज़ार तक लिखा हो तब एक एक का तो गुणा नहीं कर पाओगे ना, तब ऐसे में ट्रिक लगाते हैं क्या, देखो इसमें कुल कितने दो हैं ये निकालने के लिए अंतिम संख्या में दो से भाग करेंगे, जो लास्ट वाली संख्या रहेगी, ठीक है। और अगर कुल पांच निकालना है तो अंतिम संख्या में पांच से भाग करेंगे। देखो कैसे समझो, जैसे मान लो अंतिम संख्या क्या दस ना, तो दस में दो से भाग करें, और भाग ये इस तरह वाला नहीं करोगे आप, थोड़ा इस तरह लिख लो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जैसे वो निकालते हैं क्या, भाग विधि से वर्गमूल देखे हो ना, वैसे कुछ एकदम बिल्कुल वैसे ही करेंगे, गुणनखंड की तरह एक प्रकार समझ लो आप, वर्गमूल नहीं। जैसे दस ना, इसको दो से भाग करो कितना आएगा पांच। देखो यहां पर भाग करने का मतलब सिर्फ कट जाना नहीं है, समझना। दो से हमने क्या किया, दस में भाग किया कितना आया, दो पंचे दस। फिर क्या करेंगे, दो का भाग इसमें जाएगा कि नहीं, पांच में, पूरा पूरा कटे या ना कटे, शेषफल आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, पूरा पूरा कटे या ना कटे, तो दो का भाग इसमें जा सकता है, कितनी बार जाएगा, दो दूना चार, दो बार जाएगा ना, कितनी बार जाएगा, दो दूना चार, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं दो, ठीक है। अब देखो समझते चलो, अब दो का भाग इसमें कितनी बार जाएगा, एक बार, कुछ समझ में आया कि नहीं आया ना समझ में? देखो एक चीज समझना, यहाँ पर तो हमने दो का भाग किया तो ये कट गया था पूरा पूरा दस, तो दो पंचे दस लिखा था। दूसरी बार में हमने क्या किया, गुणनखंड वाले में तो ये गलत हो जाएगा, जैसे गुणनखंड करते हैं उस तरीके में ना, लेकिन हम यहाँ ट्रिक लगा रहे हैं, याद रखना। तो ट्रिक में आपको कोई बेसिक कॉन्सेप्ट फॉलो नहीं करना है, हम इसे दो से भाग तब भी करेंगे, बशर्ते ये इससे ज्यादा ना हो, इससे कम रहे बस, ठीक है। अरे मेरे भाई, जैसे अगर हमें पांच में दो का भाग करना हो तो इसमें कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं ना? दो दो दूना चार, शेषफल एक आता है ना, कर सकते हैं ना। तो वैसे यहाँ पर मैंने किया दो दूना चार, शेषफल एक आएगा, शेषफल से हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। फिर दो से इसको भाग करेंगे, देखो दो एक कम दो, ये भाग पूरा पूरा चला जाएगा, ठीक है। अब कुल कितने दो होंगे इनके गुणनफल के अंत में, इनको जोड़ लेते हैं बस, इनको जोड़ लेते हैं, मतलब ये भी ये भी ये भी, दस को छोड़ देते हैं बस, पाँच दो सात एक आठ, कितना होंगे, आठ बार दो होगा, चाहे देख लो, पकड़ के देख लो, आठ बार दो होगा। देखो एक बार दो ये, दो बार इसमें है, तीन बार हो गया, एक बार इसमें है, चार बार हो गया, और तीन बार इसमें है, सात बार, और एक बार दो इसमें आएगा, आठ बार हो गया। समझ में आया? बोलो आया समझ में कि नहीं? जिनको नहीं दिख रहा है उनको दिखा देता हूं। देखो एक दो ये है भाई साहब, चार को दो गुणे दो लिख सकते हो, छह को दो गुणा तीन लिख सकते हो। तो देखो एक दो यहाँ है, दो दो यहाँ है, एक दो यहाँ है, और इसको आप आठ को दो गुणा दो तीन बार लिख सकते हो, तीन दो यहाँ है। दस को दो गुणा पांच लिख सकते हो, एक दो यहाँ है। समझ में आया ना? ऐसे करते हैं। लिख लो जल्दी, फट से जल्दी करो, वीडियो को पुश करके लिखा करिए, रोक करके। अब पांच वाली संख्या के लिए क्या करोगे, उसमें भी बिल्कुल ऐसे ही कुछ फंडा अपनाते हैं, इसको पांच से भाग करते हैं। लेकिन ये ट्रिक है तो यहाँ पर बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं अपनाना कि भैया फैक्टर में तो अगर पांच दो से कंप्लीटली डिवाइड नहीं है तो हम भाग नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। हम ट्रिक लगा रहे हैं यहाँ पर तो ट्रिक में हो जाता है ऐसा, कोई भी बेसिक नियम नहीं फॉलो होता है। पांच का भाग इसमें जाएगा दो बार दस हो गया। अब क्या करोगे, अब चाहे तो दो एक कम दो कर लो या ना कर लो, कोई मतलब नहीं, हो गया काम खत्म। हम्म, एक ही बार में खत्म हो गया, दो आ गया। अब यही आंसर होगा। कितनी बार, दो बार, दो बार पांच आएगा ना भाई, एक पांच यहाँ आया है और एक पांच यहाँ आया था, बस हो गया। तो ये चीज आप समझ गए ना। को, कोई भी संख्या का कुल गुणनफल दिया गया है अगर, जैसे मान लो कि मैंने ऐसे दे दिया एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार गुणा dot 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 अगर दो सौ, अब मैं कहूं कि इनके गुणनफल के बीच में कितनी बार दो आएगा, दो सौ तक है ये, और कितनी बार पांच आएगा, तो क्या करोगे, दो सौ को एक बार आप दो से भाग करोगे जैसे अभी किया था मैं, और एक बार पांच से करोगे, दोनों संख्या निकाल लोगे, ठीक है। इस तरीके से आप आंसर कर सकते हो। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं? डाउट ना? रश्मि सिंह, हाँ आएगा, बिल्कुल आएगा। इस तरह के और सवाल करोगी तो आने लगेगा।
अखिलेश जी बिल्कुल हाँ, क्लास का टाइम रात के आठ बजे होता है। PVR study Allahabad YouTube channel पर सप्ताह में तीन दिन होता है इस समय, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे। ज़्यादा जानकारी के लिए नंबर दिए गए स्क्रीन पर चल रहे हैं, उस पर संपर्क करें। कोई स्पेशली आपको क्वेश्चन हमें से पूछना है तो ऊपर नंबर हमारा भी दिया उस पर संपर्क करें। छोटे बच्चे कृपया ऊपर दिए गए नंबर पर बिल्कुल मैसेज ना करें, अभी और भी आगे कुछ पढ़ना है। लिखिए एक और भी क्वेश्चन इस तरह से लिख लीजिए, एक गुड़े दो गुड़े तीन, लिख लो भैया लिख लो। एक से लेकर के सौ तक का मल्टीपल किया गया है और इसके गुणनफल के अंत में कुल कितने शून्य आएंगे ये आपको बताना है, ठीक है। चलो आओ, चलो ले चलें तुम्हें, कहाँ नहीं जानते हो, तारों के शहर में, समझ रहे हो ना। चलो ले चलें तुम्हें तारों के शहर में, तारों के शहर में बाद में जाना, पहले क्वेश्चन। सौ <clears throat> तक के गुणनफल के अंत में कुल कितना शून्य आएगा बताओ, ईमानदारी से बताओ, फिर ले चलेंगे तारों के शहर में सबको। चलो कितना, वेरी गुड, बहुत अच्छे। सबसे पहला जवान जवाब, सॉरी सबसे पहला रिप्लाई जो आया, जवाब आया मोनिका श्रीवास्तव, बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। आइए देखिए फोर्टी नाइन आएगा। देखो मेरे भाई, इसमें कितनी बार दो शामिल है, कितनी बार पांच शामिल है, हमें कुछ अता पता नहीं है। और एक चीज आपको पहले से पता है कि कोई भी संख्या का जो क्रमागत संख्या उनका गुणनफल दिया है उसमें पांच की संख्या हमेशा कम होती है, दो की ज्यादा होती है ना। तो हम पांच की संख्या निकालेंगे, दो का काहे निकालेंगे, कोई मतलब नहीं है। पांच का संख्या निकालने के लिए हम इसको पांच से भाग करेंगे। पांच से भाग करके देखो, पांच चौक बीस, कहाँ जा रहा है कौन सी दुनिया में यार। पांच से भाग करके देखो सौ में कितनी बार जाएगा, कुछ गड़बड़ जा रहा है का ये, करके देखो एक बार, कैसे गया चालीस, बोलो। ये मुझे भी नहीं हजम हो रहा है, कभी भी चालीस आएगा ही नहीं। पाँच से इसको भाग करेंगे भाई साहब तो बीस आएगा, क्यों, पाँच दूना दस, बीस पंचे सौ से होता है। फिर पाँच से इसको भाग करोगे तो पाँच चौक बीस। अब देखो समझो, पाँच का भाग फिर जाएगा क्या इसमें, नहीं जाएगा। अब पाँच का भाग नहीं जाएगा ना, तो मैंने क्या बताया था, लास्ट में इन दोनों को जोड़ लेते हैं, ये चौबीस, यानी एक से लेकर के सौ तक का जो संख्या है उन सबका मल्टीपल करोगे तो गुणनफल के लास्ट में कितना आएगा, चौबीस बार शून्य आएगा। ओके, जल्दी लिखो, मल्टीपल कर लीजिए फटाफट और बताइए मुझे। चलिए इसी तरह से मेरे भाई ये क्वेश्चन इसको भी करना आप लोग, एक से लेकर के दो सौ तक की संख्याओं का मल्टीपल करना लास्ट में, और कितने शून्य आएंगे ये मुझे बताना, ठीक है। पक्का करोगे ना, करना। आ, इसका मैं आपको ऑप्शन दे देता हूं नीचे वाले का। पहला ऑप्शन है चालीस, दूसरा है अड़तालीस, तीसरा उनचास और चौथा है फिफ्टी फाइव।
ये क्वेश्चन आप लोग करोगे, क्वेश्चन नंबर इसको सात लिख लीजिए कोड भाषा में, इसको करके मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। और जो बच्चे क्लास को ज्वाइन किए हैं वो उनको व्हाट्सएप वाला नंबर जो मिला डाउट वाला उस पर भेजेंगे। जल्दी फटाफट करना। ये सेशन यहीं पे एंड होता है, इसके आगे की चर्चा करेंगे अगली क्लास में। क्लास को पूरा देखिए, अगर आप यूट्यूब पर इसे देख पा रहे हैं तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, जिससे कि आपको अगली क्लास भी मिल सके। वीडियो को यूट्यूब पर कतई डाउनलोड ना करें, ऑनलाइन देखें। और अगर डाउनलोड करते हैं, शेयर नहीं करते, शर्म आती है, तो फिर आप PVR study app download करके जाके इनरोल करिए, वहां पर चुप्पे से पढ़िए, कोई ना जान पाए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बहुत बहुत thank you, दिल से धन्यवाद। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, एक नई क्लास, एक नया टॉपिक, एक नए जोश जुनून के साथ। अपना और अपनों का ख्याल रखना, वक्त का परवाह जरूर करना। मैंने शुरू में भी बताया था ना कि वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त फकीर को भी हुजूर बना देता है। वक्त की कदर करना सीख ले आए बंदे, क्योंकि वक्त ही है जो कोयले को भी कोहिनूर बना देता है। तो अगर अभी भी आपका बुरा वक्त चल रहा है तो बिल्कुल ना घबराएं। वक्त जो है ना एक पहिए की समान है, जैसे पहिया ऐसे घूमता रहता है ना, ऐसे ऐसे, इधर बुरा लिखा इधर अच्छा लिखा है, तो कभी ये पहलू आपकी तरफ आ गया, कभी वो उधर चला गया, ऐसे ऐसे घूमता रहता है। बुरा वक्त है तो अच्छा जरूर आएगा, अच्छा चल रहा है अगर आपका तो बुरा भी आएगा। तो बिल्कुल भी अच्छा वक्त है तो बहुत ज़्यादा कूदने की जरूरत नहीं है, और बुरा वक्त है तो बहुत ज़्यादा घबराने की भी जरूरत नहीं है। संयम बनाए रखें हर एक अवस्था में।